नमस्कार, मैं हूं MUKTA SINGH और आप देख रहे हैं Shreshth Bharat। किसान परिवार में जन्म हुआ, 1970 के दशक में एबीवीपी में रहे। 2003-2004 के बीच में उनके आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस के लिए उनको दिल्ली के सर्वश्रेष्ठ विधायक का सम्मान मिला। फिलहाल बदरपुर की सीट से भाजपा के विधायक हैं, 4 बार विधायक रह चुके हैं। अब उनकी एक नई पहचान है कि दक्षिण दिल्ली से भाजपा की सीट से लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे। तो मुझे उम्मीद है आप सभी समझ गए होंगे कि हम किसकी बात कर रहे हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं ramvir singh bidhuri जी की, जिनको रमेश बिधूड़ी का टिकट काटकर उन्हें यहाँ का उम्मीदवार बनाया गया है। Ramvir Singh जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी, बहुत धन्यवाद।
क्या फर्क है रमेश और रामवीर में? सरनेम एक ही है, गांव और कार्यक्षेत्र एक ही है, फिर रमेश की जगह रामवीर क्यों?
देखिए, ये फैसला तो हमारी पार्टी की सेंट्रल लीडरशिप ने लिया है। मैं बहुत आभारी हूँ देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी का, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय श्री जेपी नड्डा जी का और भारत के यशस्वी गृह मंत्री आदरणीय श्री अमित शाह जी का और पार्टी के शीर्ष नेतृत्व का कि मुझे उन्होंने South Delhi पार्लियामेंट सीट से लोकसभा का चुनाव लड़ने का अवसर दिया है। मैं अपनी ओर से और South Delhi के सभी मतदाताओं की ओर से, पार्टी के कार्यकर्ताओं की ओर से अपनी सेंट्रल लीडरशिप का धन्यवाद करता हूं, उनके प्रति आभार व्यक्त करना चाहता हूं। अब जहां तक अंतर की बात है तो ये मुझे कोई अधिकार नहीं है कि मैं मेरे में उनमें क्या अंतर है। भाजपा और आम आदमी पार्टी में क्या अंतर है, या जो भाजपा के विरोध में जो आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का गठबंधन है उसमें क्या अंतर है। मैं आज आपके इस चैनल के समक्ष उस अंतर के बारे में ज़रूर जानकारी देना चाहूँगा। दिल्ली में पिछले 9 साल से अरविंद केजरीवाल की सरकार है। दिल्ली के लोगों से अनेक वायदे किए गए। आज दिल्ली दुनिया की सबसे ज़्यादा प्रदूषित राजधानी डब्ल्यू एच ओ ने घोषित कर दी है। दिल्ली के लोगों के साथ ये वायदा किया गया कि हम 24 घंटे क्लीन वाटर देंगे। अभी जल बोर्ड ने लगभग 7,500 घरों से पानी के सैंपल उठाए, 2,500 पानी के सैंपल फेल हो गए। अरविंद केजरीवाल गंदा पानी दिल्ली के लोगों को उपलब्ध करा रहा है, जिसको पीकर लोगों की किडनी, लीवर और पेट खराब हो रहे हैं।
आज दिल्ली का जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम है पूरी तरह कोलैप्स कर गया। अरविंद केजरीवाल ने कहा था कि हम दिल्ली के लिए या डीटीसी के लिए पंद्रह हज़ार नई बसें खरीदेंगे, एक भी बस नहीं खरीद पाए। हम देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी के प्रति आभार व्यक्त करना चाहते हैं कि उन्होंने दिल्ली को साढ़े सोलह सौ इलेक्ट्रिक बसें दी, लेकिन अरविंद केजरीवाल एक भी डीटीसी के लिए बस नहीं खरीद पाए। आज डीटीसी दस हज़ार करोड़ रुपए के घाटे में है, जो जल बोर्ड 600 करोड़ रुपए के मुनाफे में था, आज वह जल बोर्ड पिछहत्तर हज़ार करोड़ रुपए के घाटे में चल रहा है। अरविंद केजरीवाल ने वायदा किया था कि हम दिल्ली में 25 कॉलेज खोलेंगे, एक भी कॉलेज खोल नहीं पाए। कभी श्री मदनलाल खुराना और डॉक्टर साहिब सिंह वर्मा ने दिल्ली में 12 कॉलेजेस खोले थे, fully funded by Delhi government. आज उनके टीचिंग स्टाफ को, नॉन टीचिंग स्टाफ को अरविंद केजरीवाल की सरकार सैलरी नहीं दे पा रही है। हमारे स्कूल्स की हालत ऐसी है कि स्कूल्स में प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल नहीं है, गेस्ट टीचर्स को रेगुलराइज नहीं किया गया। लगभग पच्चीस हज़ार टीचर्स की आज कमी है। ज़्यादातर स्कूल्स में साइंस और कॉमर्स की पढ़ाई बच्चों को उपलब्ध नहीं कराई जा रही है, तो हमारे बच्चे डॉक्टर इंजीनियर कैसे बनेंगे? ढाई गुना ज़्यादा बजट अरविंद केजरीवाल की सरकार ने शिक्षा के ऊपर खर्च किया, लेकिन अगर आप रिजल्ट उठाकर देखेंगे तो चौदह परसेंट कम हो गया। तो अरविंद केजरीवाल की सरकार जो उनका शिक्षा का मॉडल है वो पूरी तरह से फेल हो गया है। दिल्ली हाई कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट को दिल्ली सरकार के हॉस्पिटल्स के बारे में ये कहना पड़ा है कि दिल्ली सरकार के हॉस्पिटल्स की हालत बूचड़खानों से भी ज़्यादा ख़राब है। अभी दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा है कि बहुत ही खेद की बात है, दिल्ली में तीन करोड़ लोग रहते हैं, लेकिन दिल्ली सरकार के हॉस्पिटल्स में छः सिटी स्कैन की मशीन है जो अमूमन ख़राब रहती है। हम दिल्ली के लोगों को मरने के लिए नहीं छोड़ सकते हैं। अब अरविंद केजरीवाल के हॉस्पिटल्स में मोहल्ला क्लिनिक से नकली दवाइयाँ लोगों को दी जा रही हैं, नकली टेस्ट हो रहे हैं, पैंसठ हज़ार नकली टेस्ट हुए हैं, ये तो रिपोर्ट आ गई है। तो अरविंद केजरीवाल की सरकार हर मोर्चे पर विफल हो गई है। अरविंद केजरीवाल कहते थे कि हम दिल्ली में पेरिस और लंदन वाली सड़कें देंगे, अरे आप तो सड़कों की मरम्मत नहीं करवा पाए। तो अरविंद केजरीवाल आखिर बताए तो सही कि उन्होंने दिल्ली को क्या दिया है। दिल्ली को उन्होंने बहुत बेदर्दी के साथ लूटा है, दिल्ली को बर्बाद किया है और दिल्ली के लोगों ने मन।
चलिए सर, तो आपने मिला जुला के आम आदमी पार्टी की जो भी कमियाँ थी वो तो गिना दी, लेकिन तब मेरा यही आपसे पहला जो सवाल था उसी का कंटिन्यूएशन ये दूसरा है। इस पे तो हम लोग आएंगे अभी आ, आप और कांग्रेस पर, लेकिन हिस्टोरिकली ये जो सीट है वो भाजपा का गढ़ रही है। रमेश बिधूड़ी जैसे कद्दावर एमपी यहाँ पर दो बार चुने गए 2014-2019 में, तो फिर ऐसी क्या वजह हो गई कि उनको हटाना पड़ा और आपका नाम आया?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के किसी कार्यकर्ता को आप यदि बात करेंगे तो भाजपा का कार्यकर्ता अनुशासन से बंधा हुआ है। पार्टी की लीडरशिप जो भी निर्णय करती है, पार्टी के सभी कार्यकर्ता उसको स्वीकार करते हैं और एक साथ मिलकर पार्टी के उम्मीदवार को जिताने में अपनी पूरी ताकत झोंक देते हैं। इसी का परिणाम है कि आज भारतीय जनता पार्टी दुनिया का सबसे बड़ा राजनीतिक दल है। तो यही तो अंतर है।
नहीं तो आपके लिए कितना मुश्किल होगा जनता को ये कन्विंस करना कि आप रमेश बिधूड़ी जी की लेगेसी को अब आप आगे बढ़ाएंगे।
देखिए, बात यह है कि मैं South Delhi से भारतीय जनता पार्टी का लोकसभा के लिए उम्मीदवार हूँ। मोदी जी की जो जन कल्याणकारी योजनाएं रही हैं, मोदी जी आज दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता है, हमें उनके ऊपर गर्व है। मोदी जी की सरकार ने अलग-अलग क्षेत्रों में ऐतिहासिक विकास के कार्य किए हैं। दिल्ली में मोदी जी की सरकार ने दिल्ली के चारों तरफ पेरिफेरल रोड बनाकर जिस दिल्ली में हजारों ट्रक्स रोज एंटर करते थे, उनकी एंट्री रोक दी गई है। मोदी जी ने दिल्ली में दुनिया का सबसे बड़ा इको पार्क दिया है, बदरपुर में आठ सौ पचासी एकड़ ज़मीन पर बन रहा है। Second largest eco park America के से न्यूयॉर्क में है। इस इको पार्क में जॉगिंग ट्रैक है, साइकिल ट्रैक है, योगा सेंटर है, इसमें आपका आ, सफारी है, चिड़ियाघर है, बोटिंग लेक है, लाखों दरख्त लगाए जा रहे हैं। उससे एरिया का एनवायरनमेंट बदल गया, प्रदूषण का स्तर नीचे हुआ है और हजारों बच्चों को रोजगार भी मिलने वाला है। उसका 90% कार्य पूरा हो गया है। अगले दो ढाई महीने के अंदर अंदर जब मोदी जी तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बनेंगे तो उस दुनिया के सबसे बड़े इको पार्क का उन्हीं के करकमलों द्वारा उद्घाटन होगा। मोदी जी ने ट्रैफिक व्यवस्था को ठीक करने के लिए प्रगति मैदान के साथ एक हज़ार करोड़ रुपया खर्च करके टनल बनाई है। हमारे दिल्ली के अंदर केवल एक विज्ञान भवन था। यदि कोई इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हो, अगर कोई हमारे कोई विदेश से मेहमान आ रहे हों, हेड ऑफ the state हो, कोई राष्ट्रपति हो, प्राइम मिनिस्टर हो, कोई इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हो, उसके लिए केवल विज्ञान भवन था। मोदी जी ने वर्ल्ड क्लास दो कन्वेंशन सेंटर दिए हैं, प्रगति मैदान में और द्वारका में। पच्चीस हजार लोग एक साथ बैठ सकते हैं। मोदी जी ने दिल्ली को तीसरा रिंग रोड दिया है, जरा जाके देखिए। केजरीवाल जी कहते हैं लंदन पेरिस वाली सड़कें बनाएंगे, मैंने कहा कि तीसरे रिंग रोड को जाके देखिए तो आप कहेंगे कि हम मोदी जी ने जो तीसरे रिंग रोड पर जो शानदार सड़कें बनाई, हम ऐसी सड़कें बनाएंगे। तो मोदी जी ने जहां इंडिया गेट पर इंग्लैंड के राजा की प्रतिमा लगती थी, वहां आज नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की प्रतिमा लगी है। नेशनल वार मेमोरियल बना है, पुलिस वार मेमोरियल बना है। हमारी पुलिस के पास पुलिस हेडक्वार्टर नहीं था। आज जयसिंह रोड कनॉट प्लेस में एक हज़ार करोड़ रुपया खर्च करके शानदार पुलिस हेडक्वार्टर बनाया है। आज मोदी जी की सरकार वसंत कुंज से लेकर और गुरुग्राम एक्सप्रेस हाईवे तक साढ़े छः किलोमीटर लंबी टनल बना रही है। आठ मिनट में हम वसंत कुंज से गुरुग्राम पहुंच जाएंगे। ये है मोदी जी की सरकार का चमत्कार। मोदी जी की सरकार के चलते आज हम 40 मिनट में मेरठ पहुंच जाते हैं, दो घंटे में हम चंडीगढ़, जयपुर और देहरादून पहुंच जाते हैं और अभी द्वारका से मुंबई हम 10 घंटे में पहुंच जाएंगे। लगभग पिछहत्तर हज़ार करोड़ रुपया मोदी जी की सरकार ने दिल्ली में जो हाईवेज का जाल बिछाया है, अनेक फ्लाईओवर्स बनाए हैं, अनेक अंडरपास बनाए हैं, तो लोग मोदी जी के ऊपर कुर्बान हैं।
चलिए, तो आपने अपनी उपलब्धियां और आम आदमी पार्टी की कमियां तो गिना दी, लेकिन कहीं ना कहीं अब कांग्रेस और आम आदमी पार्टी जो साथ आ रहे हैं एक संगठित और प्रभावशाली शक्ति की तरह, तो कैसे इस इस गठबंधन से कैसे निपटेंगे?
देखिए, मैं आपको आज आपके चैनल के माध्यम से जानकारी दे रहा हूँ, जब रिजल्ट आएगा तो हम और आप फिर मिलेंगे। 2019 में भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों को सत्तावन परसेंट से लेकर साठ परसेंट वोट मिला,
छप्पन परसेंट।
सत्तावन छप्पन परसेंट कुछ साठ परसेंट तक।
इसी पे मेरा
मेरी पहले बात सुन लीजिए। और इस बार दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों को सत्तर परसेंट से ज़्यादा वोट मिलने जा रहा है। मैं आज आपके चैनल के माध्यम से कह रहा हूं कि दिल्ली के अंदर दो तीन सीटों पर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवारों की जमानत जब्त हो रही है। इस बार लोग जाति, धर्म, मजहब से ऊपर उठकर नरेंद्र मोदी जी को वोट देने जा रहे हैं कि उन्होंने देश में जो जन कल्याणकारी योजनाएं शुरू की, चाहे लोगों को पक्के मकान दिए, चाहे मुफ्त राशन दिया, चाहे महिलाओं को रसोई का गैस का सिलेंडर दिया, अनेक योजनाएं जो शुरू की, चाहे खोखा पट्टी के लोगों को दस हज़ार रुपये से पचास हज़ार रुपये उपलब्ध कराए कि वो इज्जत और सम्मान के साथ रोजी रोटी कमा सके। तो मोदी जी ने इसमें किसी के साथ भेदभाव नहीं किया। हम चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, जैन हो, बौद्ध हो।
आपने तो पहले से ऐलान कर दिया कि सात की सात सीटें और सत्तर परसेंट वोट शेयर। पिछली बार जब मोदी वेव था तो भी छप्पन परसेंट वोट शेयर था, उसके पहले अगर आप देखें तो पैंतालीस परसेंट वोट शेयर था। तो आपको नहीं लगता कि जब आप कांग्रेस और आम आदमी पार्टी साथ आ रहे हैं तो पचास परसेंट भी रिटेन करना मुश्किल होगा?
पिछली बार भी कांग्रेस और आम आदमी पार्टी अलग अलग चुनाव लड़े, दोनों का वोट हम एक साथ जोड़ दें तो उनको बयालीस परसेंट वोट मिला, हमको सत्तावन परसेंट लेकर साठ परसेंट वोट मिला। और मैं आपको जानकारी देना चाहता हूँ, मैं आपको करेक्ट करना चाहता हूँ, इस बार मोदी जी की जो वेव है लहर या मैं ये कहूँ आंधी, इस बार मोदी जी के पक्ष में तूफान चल रहा है। और मैंने जैसे आपको कहा कि लोग जाति, धर्म, मजहब का बंधन तोड़कर श्री नरेंद्र मोदी जी को वोट देने के जा, लिए जा रहे हैं और इस देश के सभी जाति धर्मों के लोग चाहते हैं कि श्री नरेंद्र मोदी जी शान के साथ 400 से ज़्यादा सीटों के साथ तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बने। ये लोगों ने माइंड मेकअप कर लिया है। अब तो लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि बस वो समय आ जाए कि जब हम वोट डालने के लिए जाए।
मतलब एक तरह से आपने घोषणा पहले से कर दी है।
नहीं, मैं तो लोगों के बीच में जा रहा हूँ ना, मुझे जो लोगों से
ये तो मोदी जी, अब मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि किन मुद्दों को लेकर आप चुनाव में उतरेंगे, क्योंकि दिल्ली में जनरली देखा जाता है कि गली मोहल्लों या स्थानीय मुद्दों मुद्दे ज़्यादा छाए रहते हैं, तो किन मुद्दों को लेकर आप मैदान में उतरेंगे, चुनावी मैदान में?
देखिए, मैंने आपको बताया ना, हम ये सवाल लोगों के सामने उठाएंगे कि अरविंद केजरीवाल 2018 से वरिष्ठ नागरिकों को ओल्ड एज पेंशन नहीं दे रहे हैं, ओल्ड एज पेंशन बनाने पर रोक लगाई हुई है। लाखों हमारे वरिष्ठ नागरिकों ने ओल्ड एज पेंशन के लिए आवेदन किया है। हम अरविंद केजरीवाल से पूछ रहे हैं कि आपने 2020 में ये वायदा किया था कि यदि उनकी सरकार आएगी, जिनकी उम्र 60 साल से 70 साल है, चाहे वो महिला हो चाहे पुरुष हो, उनको 2000 रुपये पेंशन मिलेगी और जिनकी उम्र 70 साल से ज़्यादा उनको 2500 रुपया पेंशन मिलेगी। अरविंद केजरीवाल बताएं उन्होंने अपना वायदा क्यों नहीं पूरा किया। अरविंद केजरीवाल ने अभी 2 साल पहले जब बजट पेश किया था दिल्ली विधानसभा में, तो उसको रोजगार बजट कहा गया था।
उनका तो ये आरोप है कि आधे काम आप लोग ही करने नहीं देते।
नहीं, 20 लाख लोगों को रोजगार देने की बात कही थी, 400 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया था। उनका रिप्लाई आया मुझे विधानसभा में, एक व्यक्ति को रोजगार नहीं दे पाए। इन्हीं अरविंद केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली के अंदर जितनी भी मार्केट्स हैं, चाहे वो गांधीनगर की मार्केट हो, चाहे लाजपत नगर की मार्केट हो, खारी बावरी हो, करा ये आपकी कमला नगर हो, सरोजिनी नगर हो, इन सारी मार्केट्स की कायाकल्प की जाएगी, इनको रीडेवलप किया जाएगा और 200 करोड़ रुपया रखा। जरा अरविंद केजरीवाल बताए तो सही कि अगर उन्होंने पिछले 2 सालों में एक नया पैसा यदि खर्च किया हो इन मार्केट्स के रीडेवलपमेंट पर, तो आप जो मेरी सज़ा तय करेंगे मैं उसको स्वीकार करूंगा। आज दिल्ली के ऑनरेबल एलजी 600 किलोमीटर पैदल चलकर गांवों में, अनऑथराइज कॉलोनीज में, झुग्गी झोपड़ियों में, मतलब दिल्ली की जो दुर्दशा अरविंद केजरीवाल ने की है वो जाकर देख रहे हैं।
अब ये तो जब आम आदमी पार्टी का कोई,
लेकिन अरविंद केजरीवाल से पूछो, क्या वो दिल्ली में कभी 10 किलोमीटर भी चले हैं?
जब वो उनका कोई नेता रहेगा तो शायद आपकी बात का जवाब देगा, क्योंकि उनके भी बहुत सारे आरोप हैं, तो उसका तो आ, मतलब आरोप प्रत्यारोप तो चलता ही रहता।
नहीं, वो जवाब दे देना कि उन्होंने जो वायदे किए थे दिल्ली के लोगों से, मैंने पूछा क्या उन्होंने 25 कॉलेज खोलने का वायदा किया, क्या एक कॉलेज खोला है क्या?
क्या वो इस शहर को वर्ल्ड क्लास सिटी बना रहे थे? क्या आज ये शहर दुनिया का सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहर डब्ल्यू एच ओ ने घोषित कर दिया है? जिस यमुना की सफाई के लिए साढ़े आठ हज़ार करोड़ रुपया केंद्र सरकार ने दिया, आज उसका हिसाब किताब नहीं दे रहे हैं। हम पूछना चाहते हैं कि आज यमुना यमुना दुगनी गंदी हो गई और जब दिल्ली के ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर ने दिल्ली हाई कोर्ट के आग्रह पर, एनजीटी के आग्रह पर जब यमुना की सफाई का काम शुरू किया तो इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जाकर गुहार लगाई कि उनको इस कार्य से रोका जाए।
उनका कहना है आधे कामों में तो आप ही लोग अड़ंगा लगा देते हैं। अच्छा ये बताइए, इस बार तो इस कॉन्स्टिट्यूंसी में दो राम, रामवीर सही राम, तो क्या कांटे की टक्कर, मतलब टक्कर बड़ी और कड़ी है?
देखिए, बात यह है तो आप लोगों से जानकारी लीजिए। जहाँ तक मुझे जानकारी है कोई फाइट ही नहीं है, कहीं आम आदमी पार्टी कहीं दिखाई नहीं दे रही है, एक तरफा चुनाव है। आप जाके पूछो ना। ये ये मेरे साउथ दिल्ली के सारे ये मुस्लिम भाई बैठे हुए हैं।
लेकिन लोगों का कहना है कि ग्राउंड पर जो ग्राउंड पर जो उनकी डिलीवरी है वो एक चुनौती हो सकती है आपके लिए।
नहीं, ये देखिए सारे मुस्लिम भाई बैठे हैं, ज़रा इन्हीं से पूछ लीजिए। ये ये आए हैं, हाँ, ये बताएंगे आपको कि ये किसको वोट देंगे।
हम लोग उनसे भी बात करेंगे।
तो मैंने इसीलिए कहा कि लोग इस बार जाति धर्म मजहब से ऊपर उठकर,
चलिए हम लोग उन लोगों से भी, चलिए तो अब आप लोकसभा के फ्रेश कैंडिडेट के तौर पर आपकी, नहीं नहीं, आपकी रामवीर बिधूड़ी जी की पर्सनल यूएसपी क्या है, जनता आपको क्यों वोट दे?
अरे मेरा पचास साल तिरपन साल का राजनीतिक जीवन है। अरे लोगों को पता है ना कि जब ramvir singh bidhuri को जब हम चुनाव जिताकर भेजते हैं तो ramvir singh bidhuri विकास के कार्यों पर जोर देते हैं। आज आप बदरपुर विधानसभा में जाइए, आज वहाँ हाईवे बनाया जा रहा है, फ्लाईओवर बनाया जा रहा है। आज दुनिया का सबसे बड़ा इको पार्क बदरपुर विधानसभा क्षेत्र में आठ सौ पचास एकड़ ज़मीन पर बनाया जा रहा है। जिस बदरपुर विधानसभा क्षेत्र में एक पार्क नहीं था, आज इकतीस पार्क वहाँ विकसित कर दिए गए हैं और एक एक गली को पक्का कर दिया गया है। तो ये लोग देखते हैं कि जब ramvir singh bidhuri जब जब हमारे एरिया की नुमाइंदगी करता है, इलाके में लोग शांति और सुकून के साथ जीते हैं, डेवलपमेंट का काम आगे बढ़ता है, किसी के साथ भेदभाव नहीं होता है। ये आप बदरपुर विधानसभा क्षेत्र के लोगों से पूछिए। यहाँ देखो बड़ी संख्या में लोग आ रहे हैं, ये तो हमारे अकलियत के लोग हैं, माइनॉरिटीज़ के लोग हैं, हमारे मुस्लिम भाई हैं। मैंने तो नहीं कहा कि आप आइए, मैंने तो नहीं इनको बुलाया कि आप आ रहे हैं, अपने से चले आ रहे हैं।
तो यानी दो हज़ार तीन दो हज़ार चार में नहीं तो 2003-2004 में आपको आप, आपकी आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस के लिए सम्मानित किया गया था, तो क्या जनता को आप ये आश्वासन देते हैं कि अगर आप सांसद भी बन जाते हैं तो आपका जो फोकस होगा वो परफॉर्मेंस पर होगा?
देखिए, मेरा जो फोकस होगा वो डेवलपमेंट पर होगा। हम South Delhi की तस्वीर बदलेंगे और लोगों की तकदीर बदलेंगे। हमारे पास नीति भी है और हमारे पास काम करने की नीयत भी है और हमारे पास आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी के रूप में नेता भी है।
तीन चीज़ें आपकी प्रायोरिटी में इस क्षेत्र के लिए।
सबसे पहले कि दिल्ली की अनऑथराइज कॉलोनीज में या South Delhi कि अनऑथराइज कॉलोनी में जो लोग घर बनाते हैं बगैर किसी डर भय के बना सकें, मकान बनाने के लिए उन्हें कोई किसी कठिनाई का सामना ना करना पड़े। मैं आभारी हूँ देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी श्री नरेंद्र मोदी जी का कि उन्होंने अनऑथराइज कॉलोनीज के लोगों को मालिकाना हक दिया। मैं आभार व्यक्त करना चाहता हूँ। मेरे क्षेत्र में 69 अनऑथराइज कॉलोनीज को मालिकाना हक नहीं मिला है, उनको मालिकाना हक दिलवाया जाएगा। गांव का लाल डोरा बढ़ाया जाए, अनऑथराइज कॉलोनीज के डेवलपमेंट के लिए ज़्यादा धनराशि का प्रावधान किया जाए। मैं दिल्ली के ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर के प्रति आभार व्यक्त करना चाहता हूं कि उन्होंने अभी डीडीए से दिल्ली के गांवों के लिए 1000 करोड़ रुपया उपलब्ध कराया है। टेंडर कॉल कर लिए गए हैं, वर्क अवार्ड होने जा रहे हैं और चुनाव से पहले पहले दिल्ली के सभी गांवों में विकास के कार्य जो ऑनरेबल एलजी ने शुरू किए हैं, हम उस कार्य को भी आगे बढ़ाएंगे। South Delhi में कोई कॉलेज नहीं खोला गया। अरविंद केजरीवाल ने कहा था कि हम South Delhi में कम से कम 5 कॉलेजेस देंगे, तो हम South Delhi में कॉलेजेस भी खुलवाएंगे। हम South Delhi में प्लान्ड वे में डेवलपमेंट के काम को भी आगे बढ़ाएंगे। हमारे South Delhi में ट्रैफिक की भी समस्या है, हमारे लोगों के पास ट्रांसपोर्ट की भी हमारे एरिया में बड़ी भारी समस्या है। तो अनेक समस्याएं हैं, लोगों को पीने के लिए क्लीन वाटर नहीं मिल रहा है। अभी और 5-6 महीने अरविंद केजरीवाल की सरकार रहेगी और जब विधानसभा का चुनाव आएगा, लोगों ने मन बना लिया है कि तीसरी बार केंद्र में मोदी जी की सरकार आ रही है और दिल्ली में भी हम मोदी जी की पार्टी की सरकार इसलिए लाएंगे कि ये अरविंद केजरीवाल का रोज़ रोज़ का जो रोना धोना है, मुझे एलजी काम नहीं करने दे रहे, मुझे केंद्र सरकार काम नहीं करने दे रही, मुझे भाजपा काम नहीं करने दे रही। लोग ये रोना धोना सुनना नहीं चाहते। लोग ये चाहते हैं कि नीचे भी मोदी जी की पार्टी की सरकार आ जाएगी तो दोनों सरकारें मिलकर दिल्ली को वर्ल्ड क्लास सिटी बनाएंगे। यही हमारे नेता श्री नरेंद्र मोदी जी का सपना है, हम उसको साकार करेंगे।
यानी आपके हिसाब से कांग्रेस और आम आदमी पार्टी कुछ कमाल नहीं दिखा पाई।
नहीं, मैं कहता हूँ दूर दूर तक भी कुछ नहीं है और आपस में उनमें इतनी लड़ाई है कि जहां कांग्रेस पार्टी का उम्मीदवार होगा वहां आम आदमी पार्टी के लोग जो है वो भाजपा की सहायता करेंगे, जहां आम आदमी पार्टी का उम्मीदवार होगा वहां कांग्रेस पार्टी के सभी लोग भाजपा के उम्मीदवार की सहायता करेंगे। उनमें कोई तालमेल बैठ ही नहीं सकता। एक दूसरे के भयंकर दुश्मन हैं, भयंकर।
और एक दूसरे के बारे में क्या-क्या कहा गया है, मैं उसकी चर्चा कभी करता नहीं, मैं उतने निचले स्तर पर जाता भी नहीं।
लेकिन इसकी तो इसकी तो चर्चा राजनीति में क्या की जाएगी, ये तो मतलब हर जगह ये चलता है, हर पार्टी में। खैर छोड़िए, ये बताइए इतने इतना स्ट्रेस में भी आप इतने विनम्र और इतने सहज कैसे रह पाते हैं? आपकी सबसे बड़ी यूएसपी तो यही है, आपका स्वभाव।
देखिए, तो, मेरी मैं मेरी उम्र अभी 71 से ज़्यादा है और मैं तिरपन साल से राजनीति में हूँ। मैं जो घर में खाना खाता हूँ वो ऑर्गेनिक होता है। हम अपने खेत में सब्जी उगाते हैं, अपने खेत में जो अनाज हम पैदा करते हैं यूरिया का इस्तेमाल नहीं करते। जो अपने खेत में जो गायें रखी हुई हैं उनको जो चारा देते हैं तो उसमें भी हम यूरिया का इस्तेमाल करते नहीं हैं। सुबह मैं योगा करता हूँ और भोजन बहुत।
क्योंकि आपका स्वभाव ही ऐसा है कि चाहे नेता पक्ष विपक्ष जो भी हो, सबके आप चहेते रहते हैं। तो चलिए, अच्छा आपके पास समय की कमी है तो बस एक आखिरी सवाल है कि आपके विरोधी हमेशा ये कहते रहते हैं कि बीजेपी या तो राम भरोसे है या मोदी की गारंटी के भरोसे है, तो आप इस पे क्या कहेंगे? एक एमपी के तौर पे, एक इंडिविजुअल के तौर पर आप क्या रोल देखते हैं?
देखिए, मोदी जी की सरकार की जो कमाल की परफॉर्मेंस रही है इन 10 सालों में, जब मोदी जी ने देश की तस्वीर बदली है और पूरी दुनिया में जो भारत का गौरव बढ़ाया है, तो हम मोदी जी की सरकार की जो अनेक उपलब्धियां हैं, उनकी जन कल्याणकारी योजनाएं हैं, दुनिया में जो उन्होंने हमारा गौरव बढ़ाया है, हम इन सभी मुद्दों को लेकर लोगों के बीच में जा रहे हैं। और मोदी जी के सरकार की जो जो बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस है, हम उसके आधार पर लोगों से वोट मांगेंगे।
आप चार बार के विधायक रहे हैं तो एक तरह से आपकी पदोन्नति हो गई अब। और दूसरा ये है कि अब आप क्या फ़र्क देखते हैं?
पदोन्नति की बात है, मुझे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी ने, पार्टी के सेंट्रल लीडरशिप ने मुझे लीडर ऑफ अपोजिशन का पद दिया हुआ है। मेरा कैबिनेट मिनिस्टर का दर्जा है। लुटियन जोन में मुझे टाइप सेवन घर मिला है जो भारत सरकार के राज्य मंत्री को मिलता है। तो मुझे तो बहुत कुछ दे रखा है पार्टी ने। मैं पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी का मेंबर हूँ और मुझे पार्टी अब लोकसभा का चुनाव लड़ा रही है, किसी और कार्यकर्ता को भी लड़ाती तो जिस तरह से मैं अपना चुनाव लड़ता हूँ उससे ज़्यादा मैं उनके लिए भी मेहनत करता, प्रयास करता। मैंने कोई अपनी इच्छा व्यक्त नहीं की कि मुझे South Delhi से पार्लियामेंट का चुनाव लड़ाया जाए। मैं आभारी हूँ देश के यशस्वी प्रधानमंत्री।
क्योंकि आप तो वो शख्स हैं जो आंधी में भी अपनी कुर्सी बचाते रहे हैं और आप आंधी में भी अपनी कुर्सी बचाते रहे हैं, तो अब आप लोकसभा क्या फ़र्क होगा?
देखिए, अगर आप मेरे से ईमानदारी की बात पूछना चाहते हैं दिल्ली के लोगों की भी, मैं दिल्ली के लोगों की बात नहीं, मैं देश के लोगों की बात कर रहा हूँ और विशेष तौर पर South Delhi के लोगों की बात कर रहा हूँ। उनकी दिली ख्वाहिश थी कि इस आदमी का बहुत लंबा पॉलिटिकल कैरियर है, इसकी दामन पर कोई दाग नहीं है और हमेशा हर वर्ग के लिए ईमानदारी से इसने संघर्ष किया है, तो इस व्यक्ति को एक बार पार्लियामेंट में ज़रूर जाना चाहिए। ऐसा लोग मेरे लिए दुआ करते थे, तो लोगों की दुआएं मेरे काम आई हैं। मेरा इसके लिए
क्या, क्या मैसेज देना चाहेंगे आप दक्षिण दिल्ली के लोगों के लिए?
डेवलपमेंट, अनेक समस्या हैं South Delhi के लोगों के सामने। ये ramvir singh bidhuri ने वायदा किया है, एक एक करके मैं आपकी समस्याओं का समाधान करूंगा। और क्योंकि मुझे ये भी मालूम है समस्या क्या है, मैं ये, मुझे ये भी जानकारी है कि उसका समाधान कैसे निकलेगा। मैं समस्या को भी जानता हूँ और उसके समाधान को भी जानता हूँ। नीयत ठीक होनी चाहिए। अगर जनप्रतिनिधि ईमानदारी से किसी समस्या का समाधान करने के लिए प्रयास करेगा तो ईश्वर जरूर मदद करता है। बस मैं इतना कह सकता हूँ।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। Thank you so much.
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएँ और देखते रहें Shreshth Bharat.